नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 19 नवंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शनिवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, शरद ऋतु है, कार्तिक महीना है, कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि है, नक्षत्र उत्तरा है, योग विष्कंभ है। दिन का जो करण है वह विष्टि है और जो रात का करण है वह भव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह छः बजकर तिरालीस मिनट से लेकर आठ बजकर पाँच मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर बारह बजकर छत्तीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर दस बजकर उनचास मिनट तक और यमगंड काल दोपहर एक बजकर चौंतीस मिनट से लेकर दो बजकर छप्पन मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन कन्या राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा रवि, बुध और शुक्र के साथ लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज के दिन रवि और गुरु का प्रतियोग भी होने जा रहा है। चंद्र और नेपच्यून का केंद्र योग भी आज के दिन होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित रवि, बुध और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके द्वितीय भाव में स्थित मंगल के साथ आपके लाभ भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनसे आज के दिन आपकी जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, उनसे आपको कुछ मदद वगैरह मिल सकती है। उसी प्रकार अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी आज के दिन काफ़ी अच्छी बन रही है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात, आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। खर्चे के मामले में कोई आपको खर्चा करना है या फिर कोई इन्वेस्टमेंट करनी है, ऐसे बड़े मनी ट्रांजैक्शन नहीं करना, आप उसमें मिसगाइड होने की संभावना थोड़ी ज़्यादा बन रही है।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित रवि, बुध और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। उस प्रकार आप ही के राशि में स्थित वक्री मंगल के साथ आपके दशम भाव का वक्री नेपच्यून है, वह केंद्र योग करने जा रहा है। सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। आपकी जो संतान है उनके साथ भी आज आपका, आपकी जो रिलेशनशिप है या फिर रैपो है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। स्वास्थ्य के बारे में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं और आने वाले दो से तीन दिनों में इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित रवि, बुध और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित वक्री गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और आपके व्यय भाव में स्थित वक्री मंगल के साथ आपके भाग्य भाव को जो वक्री नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। उसी प्रकार घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आज के दिन महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ भी आज का जो समय है वो काफ़ी अच्छे तरीके से कट सकता है। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। अनवांटेड स्ट्रेस या फिर टेंशन आने के कारण स्वास्थ्य के बारे में परेशानी आपको आ सकती है, आपको उसी के ऊपर ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के पंचम भाव में स्थित रवि, बुध और शुक्र के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके लाभ भाव में स्थित वक्री मंगल के साथ आपके अष्टम भाव का जो नेपच्यून है वक्री, वो भी केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा बिजी डे साबित हो सकता है, लेकिन महत्वपूर्ण काम आप हाथ में ले सकते हो जो कि आपके फाइनेंस से रिलेटेड हो सकते हैं, घर के जो लोग हैं उनसे रिलेटेड हो सकते हैं, या फिर अगर किसी भी प्रकार का महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंटेशन की कोई बात है, ट्रैवलिंग करनी है, किसी भी प्रकार के क्षेत्र के बारे में जो महत्वपूर्ण काम है वो अगर आप हाथ में लेते हो तो वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। थोड़ा सा बिजी डे आप आज आपका हो सकता है, लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में आपको अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर प्रॉब्लम आ सकती है थोड़ी बहुत। अगर आप गर्भवती महिला हो तो स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। कुल मिला के देखा जाए तो ये दो बातें हैं उसके ऊपर आने वाले दो से तीन दिनों में ध्यान देना आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित रवि, बुध और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उस प्रकार आपके अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित मंगल के साथ आपके सप्तम भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपके लिए महत्वपूर्ण और काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। अगर आप शेयर मार्केट में डील करते हो तो भी कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। कुछ अच्छे लाभ मिल सकते हैं, मित्र परिवार है उनसे अच्छे सलाह मिल सकते हैं, कुछ अच्छी मदद वगैरह भी मिल सकती है। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और ये तकरार काफ़ी बढ़ भी सकती है। उसी प्रकार आपके घर के जो पुरुष वर्ग होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में भी छोटी मोटी परेशानियां सामने आ सकती हैं, तो ध्यान रखिए, चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आपके तृतीय भाव में स्थित रवि, बुध और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और आपके भाग्य भाव में स्थित मंगल के साथ आपके षष्ठ भाव का जो वक्री नेपच्यून है वह भी केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है काफ़ी बिजी डे साबित हो सकता है, लेकिन बहुत अच्छे लाभ आज के दिन आपको मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ भी कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। कुल मिलाकर देखा जाए तो दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा, लेकिन आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय, चाहे वो छोटे हो या बड़े, बिल्कुल भी नहीं लेना। स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि, बुध और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित वक्री मंगल के साथ आपके पंचम भाव का वक्री नेपच्यून केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है काफ़ी ज़्यादा बिजी डे साबित हो सकता है। अब ये जो काम है वो आपके फ्यूचर से रिलेटेड हो सकते हैं, आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड हो सकते हैं, या फिर आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ भी कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, उनके साथ कोई जो पैसे की जो बात लेन देन है वो भी हो सकती है। लेकिन दिन आपका जो है थोड़ा सा बिजी हो सकता है। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। आपके स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित रवि, बुध और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित वक्री गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रति योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित वक्री मंगल के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो वक्री नेपच्यून है वह भी केंद्र योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए आज का। खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, उनके साथ रिलेशनशिप काफ़ी अच्छी आपकी मेंटेन हो सकती है। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ भी कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी खबर आज आपको मिल सकती है। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा हो सकते हैं। बस आपको उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना होगा। आपके स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। स्ट्रेस थोड़ा बढ़ सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित रवि, बुध और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रति योग करने जा रहा है और आपके षष्ठ भाव में स्थित मंगल के साथ आपके तृतीय भाव का जो वक्री नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। उसी प्रकार आपके कार्य क्षेत्र के बारे में महत्वपूर्ण अपॉर्चुनिटी भी आज आपको मिल सकती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात होगी। काम के सिलसिले में कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है या फिर आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन थोड़ा हेक्टिक होगा, लेकिन महत्वपूर्ण काम आज के दिन आपके होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। लेकिन अगर आप किसी व्याधि से पीड़ित हैं तो आने वाले दो से तीन दिनों में आपको काफ़ी ज़्यादा चौकन्ना रहना होगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से छोटी मोटी प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आ सकती है, तो ध्यान रखना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के लाभ भाव में स्थित रवि, बुध और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित वक्री गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रति योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित वक्री मंगल के साथ आपके द्वितीय भाव का जो वक्री नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। जो भी काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। भाग्य के साथ काफ़ी अच्छे तरीके से मिल सकता है। कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने से मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। आपके जो रिलेशनशिप में व्यक्ति होंगे उनके साथ भी आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आज आपका कम्युनिकेशन जो है, रैपो जो है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। लेकिन आने वाले दो से तीन दिन में घर के जो लोग हैं, खास करके जो पुरुष वर्ग हैं, उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ी गड़बड़ी हो सकती है। <clears throat> आपके जो मित्र परिवार हैं उनके साथ भी इसी प्रकार की दिक्कतें आ सकती हैं। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना होगा आने वाले दो से तीन दिनों में।
इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के दशम भाव में स्थित रवि, बुध और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रति योग करने जा रहा है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित वक्री मंगल के साथ आप ही के राशि का जो वक्री नेपचून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। दिन आपके लिए थोड़ा महत्वपूर्ण साबित होगा, थोड़ा सा स्वास्थ्य के बारे में परेशानी हो सकती है, लेकिन आपके जो काम है, खास करके जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार का काम आज के दिन होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार उसके संदर्भ में कुछ अच्छी खबर आपको मिल सकती है, खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आज आपकी जो हारमोनी है वह काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी जो इंटरेक्शन है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। आने वाले दो से तीन दिनों में घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आने वाले दो से तीन दिन में डॉक्यूमेंटेशन के बारे में, कमिटमेंट, प्रॉमिसेस, किसी भी प्रकार के विवादों में नहीं जाना आपके लिए वो प्रॉब्लम वाला हो सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित रवि, बुध और शुक्र के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित वक्री गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रति योग करने जा रहा है। उस प्रकार आपके तृतीय भाव में स्थित वक्री मंगल के साथ आपके व्यय भाव का जो नेपचून है वह भी केंद्र योग करने जा रहा है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह भी आज के दिन आपको मिल सकते हैं। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनसे भी आज आपकी जो इंटरेक्शन है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं, नहीं लेना, कार्य क्षेत्र के बारे में या फिर अन्य किसी भी क्षेत्र के बारे में महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना, वो निर्णय है वो चूक सकते हैं। उसी प्रकार ऐसे कोई भी निर्णय नहीं लेना जिसकी वजह से आपके जीवन की पूरी दिशा ही बदल जाए। आपका, आपके जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन रहेंगे, खर्चे हो या इन्वेस्टमेंट, आने वाले दो से तीन दिन में, दो से तीन दिनों में न करे तो बेहतर होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 19 नवंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।